शे विपक्षी दलों ने चुनाव आयोक का भी दर्वाजा खट खटाया और जांच एजेंसियों की कारवाई से फूट की गुहार भी लगाई थी और इसी इपर अब आगे कदम बढ़ाया जा रहा है बीजेपी ने आम आदमी पार्टी समेथ सभी विपक्षी दलों पर हमला बोल दिया है शिवसेना यूबी टी उद्धाव ठाकरी की पार्टी के नेता संजे राउत ने कहा है कि भारत में रूस और चीन का पैटर्न चल रहा है आप ब्रस्टाचार करेंगे और आप कहेंगे ब्रस्टाचार से हमें सुरक्षा मिलनी चाहिए एजेंसीज हमारी जाच नहीं करनी चाहिए क्योंकि हम एक पॉलिटिकल पार्टी है और हम चुनाव में जा रहे हैं तो यह कानून से परे की बात है यह कानून की परधी की बाहर है, मुझे आश्चरिय होता है यह जो वीरोधाभास है इन पॉलिटिकल पाटीज के बीच में, आपस में जो वीरोधाभास है वो अभी पब्लिक डोमेन में है। यह जो वीरोधाभास है इसे गुजराथ पैटर्न बोगते है आजके में। नवंबर 2023 में अर्विंद केजरिवाल को भी E.D. ने पहला समन्स धमा दिया। दिल्ली शराब गोटाले में मुक्षमंत्री अर्विंद केजरिवाल का नाम सबसे पहले मूंग्टा श्री निवास सुलू के बयान के बाद आया। मुंग्टा ने बताया कि साल 2021 में उसने दिल्ली में शराब कारोबार के नेजी करण का विज्यापन देखा और 16 मार्च 2021 को दिल्ली पहुँच कर इस सिलसिले में केजरिवाल से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान केजरिवाल ने तेलंगाना की ततकालीन सीम के सीयार की बेटी के कविता का जिक्र किया और बताया कि उन्होंने शराब कारोबार पर उनको अप्रोज किया है। साथ ही आम आदमी पार्टी को 100 करोड रुपए देने का ओफर दिया है। केजरिवाल के इस संबंध में मुंग्टा को के कविता से बात करने को कहा। जिसके बाद दोनों के बीच अग्रिमेंट भी हो गया। समझोता होने पर मुंग्टा के बेटे ने साउथ लॉबी को 25 करोड रुपए गैश दिये। इडी की शुरुवाती जाच और आरोपियों से पूसा जैसे ऐसे आगे बढ़ी इडी के हाथ दिल्ली के मुख्यमंत्री तक पहुचने लगे। शराब घुटाले में दिल्ली के मुख्यमंत्री को गरफतार करने से पहले इडी पुक्ता सबूत जुटाना चाहती थी इसके लिए के फैक्टर पर फोकस किया गया और जैसे ही इडी को लगा कि उसके पास पुक्ता सबूत है दिल्ली से लेकर दक्षिन तक फैले इस एक तरफ E.D. ने केजरिवाल के डिप्टी मनीश सिसोदिया, सांसत संजय सेंग और वेजा नायर को अपने शिकंजे में लिया, तो दूसरी तरफ के कविता के करीबी अभिशेक, बोहिन, पल्ली, मूंग्टा, राखाव रेड़ी और शरत चैंदर रेड़ी की भी अब इडिवाल के डिप्टी में लिया, तो दूसरी तरफ के करीबी अभिशेक, बोहिन, पल्ली, मूंग्टा, राखाव रेड़ी और शरत चैंदर रेड़ी की गर्दन तक महुँचे, और तम घोटा देख, दोनों आरोपी सरकारी गवाह बन गए, तब दोनों ने वो ना के कविता और अर्वेंद केजरिवाल, इडि को दो नाम मिल चुके थे, बड़े नाम, दोनों को समन्स भेजे जाने लगे, 15 मार्च 2024 को हैदराबाद में इडि ने के कविता से पूछताच की और उसी दिन गिरफतार कर लिया, बस यहीं से केजरिवाल की गिरफतारी का काउ क्योंकि एडि पुखता सबूतों को जुटा चुकी थी, गवात तयार कर चुकी थी, केजरिवाल के खिलाफ आरोकों का पुलिंदा तयार था, उनकी गिरफतारी का ग्राउन भी सॉलिड बनाया गया, इडि ने कोट के सामने 28 पेज के दस्तावेज में दिल्ली शराब घु इडि ने कोट को बताया कि शराब घुटाले में दो बार पैसों का लेंदेन हुआ, इडि को मनी ट्रेल की जांच महीं के पता चला है कि हवाला के जरिये 45 करोड रोपे गुवा ट्रांसफर किये गये, जिसका चुनाओ में इस्तेमाल हुआ, केजरिवाल के करीबी विजन आ जिसके कामकाज में शामिल हर व्यक्ति मनीन लॉंडरिंग में शामिल है, इडि के आरोपों पर केजरिवाल की तरब से सफाई में भी बहुत कुछ कहा गया, केजरिवाल के वकील ने एक कोट में दलील पेश करते हुए गिरफतारी को गलत बताया, अभिशेक मनु सेंग्व उन्हें ने कहा कि गिरफतारी की जरूरत नहीं थी, चुनाव को देखते हुए अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी हुई है, उन्होंने कहा कि एडि सिर्फ तीन चार नामों को दोहरा रही है कंभीर और व्यापक मुद्दा है, ये सिरफ एक व्यक्ती या व्यक्ती विशेश या पार्टी विशेश का मुद्दा नहीं है ये मुद्दा व्यापक इसलिए है, क्योंकि ये सीधा संबंद रखता है भारत के समविधान के मूल धांचे से, जिसको आप बेसी स्ट्रक्चर कहते है अलकि अदालत ने केजरिवाल को 6 दिन की रिवांड पर भेज़ कर शराब घोटाले की टाइम लाइन खीच दी है 28 मार्च को 28 मार्च को अगला चैप्टर शुरू होगा, देखना ये है कि केजरिवाल का होता क्या है जहां इस पूरे मामले में कारवाई लगातार चल रही है, वहीं बड़ी खबर आ रही है हैदराबाद से जहां सुबह से ही एडी की एक बड़ी कारवाई देखने को मिल रही है छापेमारी लगातार कई ठीकानों पर की जा रही है E.D. की टीम एक साथ कई जगों पर चापे मारी कर रही है ये चापे मारी के कवीता के रिष्टेदारों के आँ की जा रही है हाला कि ये रेड आखिर किस मामले में पर्टिकुलर चापे मारी हो रही है ये E.D. अब तक साफ नहीं कर पाई है लेकिन कई सुबूत जुटाने की कोशिश की जा रही है और खास तोर पर निशाने पर है के कवीता के करीब ही उनके रिष्टेदार और ऐसे में अब एक साथ कई जगों पर E.D. की ए चापे मारी चल रही है के कवीता की इमान और अब आखिरकार जिस तरह से कारवाई चल रही है दिल्ली के शराबनीती मामले में अब E.D. एक के बाद एक कई तार जोडने की कोशिश में है अर्विन केजरीवाल को भी अब रिमान पर लिया गया है वही के कवीता के रिष्टेदारों के आँ चापे मारी चल रही है हैदराबाद में सुबे से ही लगातार दिल्ली शराब घुटाले में E.D. की बड़े चापे मारी चल रही है और E.D. की टीम एक साथ कई जगों पर ये चापे मारी कर रही है के कवीता के रिष्टेदारों के ठेकानों पर ये चापे मारी हो रही है के कवीता के भाई की बहू के ठेकानों पर ये चापे मारी हो रही है और कई और सुबूत दस्तवेज जुटाने की कोशिश एडी कर रही है जिस तरह से शिकन्य में के कवीता आई है माना ये जा रहा है कि उनके कुछ और खरीबी रिष्टेदार भी इसमें शामिल हो सकते हैं और इसी आशंका के मद्दे नजर ED की ये कारवाई आना कि आधिकारिक तोर पर ये भी तक साफ नहीं हो पाया है कि क्या पर्टिकुलर इसी मैटर से जुले ये चापे मारी है या फिर कुछ और कनेक्शन लेकिन ED का शिकंजा लगातार कस्ता चला जा रहा है झाल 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 झाल